नमस्कार, आंसर राइटिंग गाइडेंस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज एक राज व्यवस्था खंड से प्रश्न लिया है और ये प्रश्न जो व्हाट्सएप नंबर आप लोगों को दिया गया था उस व्हाट्सएप पे भेजा गया है। पहले प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, आधारिक संरचना के सिद्धांत से प्रारंभ करते हुए न्यायपालिका ने यह सुनिश्चित करने के लिए कि भारत एक उन्नतिशील लोकतंत्र के रूप में विकसित करे, एक उच्चतः उच्चतः अग्रलक्षी, ब्रैकेट में लिखा है प्रोएक्टिव, भूमिका निभाई है। ठीक। इस कथन के प्रकाश में लोकतंत्र के आदर्शों की प्राप्ति के लिए हाल के समय में न्यायिक सक्रियता द्वारा निभाई निभाई गई होना चाहिए, निभाई गई भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। इस प्रश्न को पढ़कर, काफ़ी लंबा प्रश्न है लेकिन इसको पढ़कर आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए कि इस प्रश्न में सामान्य रूप से ये पूछा गया है कि हाल ही के वर्षों में न्यायालय द्वारा जो न्यायिक सक्रियता निभाई गई है उसके प्रॉस एंड कॉन्स क्या रहे हैं, उसका पक्ष विपक्ष क्या रहा है, औचित्य सिद्ध करना है। और इस प्रश्न के उत्तर को मूल्यांकित करने से पहले हम लोगों को न्यायिक सक्रियता को समझ लेना चाहिए। न्यायिक सक्रियता से आशय नागरिकों के अधिकारों के संरक्षण के लिए अथवा समाज में न्याय को बढ़ावा देने के लिए न्यायालय द्वारा आगे बढ़कर भूमिका लेने से है। अर्थात दूसरे शब्दों में कहें तो न्यायपालिका द्वारा सरकार के अन्य दो अंगों, जिनमें कार्यपालिका और व्यवस्थापिका शामिल है, उनको अपने संवैधानिक दायित्वों का पालन करने के लिए बाध्य करना ही न्यायिक सक्रियता कहलाता है। न्यायिक सक्रियता की अवधारणा अमेरिका में पैदा हुई और विकसित हुई। भारत में न्यायिक सक्रियता के सिद्धांत 1970 के दशक के मध्य में आया था और न्यायमूर्ति बी आर कृष्ण अय्यर, न्यायमूर्ति पी एन भगवती, न्यायमूर्ति चिन्नप्पा रेड्डी तथा न्यायमूर्ति डी ए देसाई ने देश में न्यायिक सक्रियता की नींव रखी थी। अब किन-किन उपायों से न्यायिक सक्रियता को प्राप्त किया जा सकता है या न्यायिक सक्रियता के कौन-कौन से उपाय हो सकते हैं, उनको समझ लेते हैं। पहला हो गया न्यायिक समीक्षा के माध्यम से, जनहित याचिका के माध्यम से, संवैधानिक व्याख्या के माध्यम से, संवैधानिक अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय कानून तक पहुंच के माध्यम से, और अन्य हो गया निचली अदालतों पर उच्च न्यायालयों की पर्यवेक्षी शक्ति के माध्यम से। न्यायिक सक्रियता के कुछ उदाहरण समझ लेते हैं।
सबसे पहला और मुख्य उदाहरण है केशवानंद भारती मामला, जो कि वर्ष 1973 का मामला है। भारत के शीर्ष न्यायालय ने इस मामले में घोषणा की कि कार्यपालिका को संविधान के मूल ढांचे में हस्तक्षेप करने और छेड़छाड़ करने का कोई अधिकार नहीं है। इसके बाद आ जाते हैं 2G घोटाले में सुप्रीम कोर्ट ने आठ टेलीकॉम कंपनियों को आवंटित 122 टेलीकॉम लाइसेंस और स्पेक्ट्रम को इस आधार पर रद्द कर दिया कि आवंटन की प्रक्रिया त्रुटिपूर्ण थी। सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में कुछ अपवादों के साथ दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में पटाखों पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया। उसके बाद शीला बरसे बनाम महाराष्ट्र राज्य, जो कि वर्ष उन्नीस सौ तिरासी का एक मामला था, इस मामले में एक पत्रकार द्वारा जेल में महिला कैदियों की हिरासत के दौरान हिंसा के संबंध में एक पत्र के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय को सूचित किया गया। तो न्यायालय ने उस पत्र को एक रिट याचिका के रूप में माना और मामले का संज्ञान लिया। इसके बाद आ जाते हैं जी सत्यनारायण बनाम ईस्टर्न पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, जो कि वर्ष 2004 का मामला है। इस मामले में न्यायमूर्ति गजेंद्र गडकर ने यह फैसला सुनाया था कि यदि किसी कर्मचारी को कदाचार के आधार पर बर्खास्त किया जाता है तो एक अनिवार्य जांच की जानी चाहिए और उसे अपने बचाव करने का अवसर प्रदान किया जाना चाहिए। इस फैसले ने श्रम कानूनों में नियमों को जोड़ा, जिसे कानून द्वारा नज़रअंदाज कर दिया गया था। विशाखा बनाम राजस्थान राज्य, जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे का मामला था, एक बहुत ही महत्वपूर्ण मामला था। ये भी न्यायिक सक्रियता का एक बहुत अच्छा उदाहरण है। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने दिशा निर्देश निर्धारित किए, जिनका पालन सभी कार्यस्थलों में किया जाना चाहिए, ताकि महिलाओं के साथ उचित व्यवहार को सुनिश्चित किया जा सके। इसने आगे कहा कि इन दिशा निर्देशों को एक कानून के रूप में माना जाना चाहिए, जब तक कि संसद लैंगिक समानता को लागू करने के लिए कानून नहीं बनाती। तो ये सारे अभी जो मैंने उदाहरण आपको बताए, इन सारे उदाहरणों से न्यायिक सक्रियता का औचित्य सिद्ध होता है। इन उदाहरणों से पता चलता है कि न्यायिक सक्रियता के माध्यम से सकारात्मक प्रभाव पड़ा। कुछ ऐसे उदाहरण मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जिनके चलते न्यायिक सक्रियता पर उंगली उठाई गई और कुछ विवादास्पद निर्णय भी आए। जैसे एक मामला हो गया एनजेएसी का, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन का, जिसे दिसंबर 2014 में सरकार द्वारा गठित किया गया था, लेकिन न्यायालय ने इसे अक्टूबर 2015 में रद्द कर दिया था। और निन्यानवेवां जो संविधान संशोधन था, उस संविधान संशोधन के माध्यम से इसका गठन किया गया था। तो ये काफ़ी विवादास्पद निर्णय था सुप्रीम कोर्ट का और काफ़ी चर्चा हुई थी इस मुद्दे पर। एक अन्य मैं न्यायिक सक्रियता का उदाहरण बताता हूँ। सड़क सुरक्षा के बारे में एक जनहित याचिका पर सर्वोच्च न्यायालय ने किसी भी राष्ट्रीय या राज्य राजमार्ग के 500 मीटर के दायरे में खुदरा दुकानों, रेस्टोरेंट्स या बार में शराब की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया था।
न्यायालय के सामने ऐसा कोई सबूत पेश नहीं किया गया जिससे पता चलता हो कि राजमार्गों पर शराबबंदी का संबंध मौतों की संख्या से हो। इस फैसले से राजस्व का भी नुकसान हुआ राज्य सरकारों का और रोजगार का भी नुकसान हुआ था। ये भी एक ऐसा फैसला था जिसे औचित्यपूर्ण सिद्ध नहीं किया जा सकता। इसके अलावा एक प्रसिद्ध मामला था जॉली एलएलबी फिल्म टू से संबंधित। एक पीआईएल फाइल की गई थी और उस पीआईएल में ये आरोप लगाया गया कि इस फिल्म ने कानूनी पेशे को, वकालत के पेशे को एक मजाक के रूप में चित्रित किया है, जिससे यह अवमानना और उकसाने वाला कार्य बन गया था। जॉली एलएलबी फिल्म टू जो थी उसमें वकालत के पेशे को एक मजाक के रूप में चित्रित किया गया। ये एक पीआईएल फाइल की गई थी। तो बॉम्बे उच्च न्यायालय ने फिल्म देखने और उस पर रिपोर्ट देने के लिए तीन व्यक्तियों की एक समिति नियुक्त की, जबकि इसे अनावश्यक माना गया था। ये मामला भी काफ़ी चर्चा में रहा था, क्योंकि फिल्मों को प्रमाणित करने, फिल्मों को सर्टिफिकेशन देने के लिए फिल्म प्रमाणन बोर्ड या जिसे सेंसर बोर्ड कहते हैं वो पहले से ही मौजूद है। क्योंकि फिल्म प्रमाणन बोर्ड पहले से ही मौजूद है और सेंसर करने की शक्ति उसमें निहित है, तो ऐसी स्थिति में समिति बनाने की क्या जरूरत थी। समिति जो बनाई गई थी उस समिति की रिपोर्ट के आधार पर फिल्म के चार सीन हटा दिए गए थे। इसे भी अनुच्छेद 19 के क्लॉज 2 के उल्लंघन के रूप में देखा गया था, क्योंकि इसने भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाया था। तो अभी मैंने आप लोगों को कुछ उदाहरण बताए न्यायिक सक्रियता के, जिनमें आप लोगों ने देखा कि कुछ ऐसे उदाहरण थे जिनका सकारात्मक या औचित्य सिद्ध किया जा सकता है, लेकिन कुछ ऐसे भी न्यायिक सक्रियता के मैंने उदाहरण बताए जिनको औचित्यपूर्ण नहीं ठहराया जा सकता। तो इस प्रश्न में आप लोग देखेंगे, इस कथन के प्रकाश में न्यायिक सक्रियता के संदर्भ में पूछ रहा है, इस कथन के प्रकाश में लोकतंत्र के आदर्शों की प्राप्ति के लिए हाल के समय में न्यायिक सक्रियता द्वारा निभाई गई भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। यहाँ पर इस प्रश्न में न्यायिक सक्रियता को शुरुआत में समझा देना है, उसके बाद ये समझा देना है कि हाल ही में जो न्यायिक सक्रियता से संबंधित जो निर्णय आए हैं या न्यायिक सक्रियता से संबंधित न्यायालय द्वारा जो पहल की गई है उनके क्या प्रभाव हुए हैं। केवल सकारात्मक प्रभाव हुए हैं, नकारात्मक प्रभाव भी हुए हैं। तो कुछ उदाहरण देके इस प्रश्न में ये सिद्ध करना है कि क्या ये जो उदाहरण अभी हम लोगों ने देखे हैं ये औचित्यपूर्ण है या इनमें संदेह भी है। ये इस प्रश्न के उत्तर में लिखना है। अब देख लेते हैं कि इस बच्चे ने क्या लिखा है अपने उत्तर में।
भारतीय राज्य व्यवस्था में शक्ति पृथक्करण सिद्धांत को अपनाया गया है। बात ठीक है ये कि जो सरकार के अंग हैं वे अपने अपने क्षेत्र में कार्य करेंगे, जिसमें कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका, न्यायपालिका, कार्यपालिका तथा तथा विधायिका तीनों की शक्तियों का उल्लेख संविधान में किया गया है। ठीक, लेकिन जब विधायिका कार्यपालिका अपना काम सही तरीके से नहीं करती हैं तो न्यायपालिका उसमें, इस बच्चे को बिंदी लगाने की आदत नहीं है, न्यायपालिका उसमें हस्तक्षेप करता है। ठीक, विराम चिन्ह भी नहीं। इसी को न्यायिक सक्रियता कहते हैं। ठीक, इसी को न्यायिक सक्रियता कहते हैं। न्यायिक सक्रियता को न्यायिक गतिशीलता भी कहते हैं, ये बात भी सही है। ये न्यायिक संयम के बिल्कुल विपरीत है, जिसका मतलब न्यायपालिका द्वारा विधायिका कार्यपालिका पर नियंत्रण बनाए रखना। ये न्यायिक संयम के बिल्कुल विपरीत है, जिसका मतलब न्यायपालिका द्वारा विधायिका कार्यपालिका पर नियंत्रण बनाए रखना। ये बात मैं नहीं समझ पा रहा हूँ, आगे देखते हैं क्या लिखा है। न्यायिक सक्रियता की अवधारणा जनहित याचिका से जुड़ी है, ये बात भी ठीक है। जनहित याचिका एक माध्यम भी है न्यायिक सक्रियता का। पीआईएल या जनहित याचिका न्यायिक सक्रियता का उदाहरण है, ठीक बात है ये। संविधान के भाग तीन मूल अधिकार के वाक्य संरचना में समस्या है, इसे इस तरह से लिखना चाहिए, संविधान के भाग तीन मूल अधिकार से संबंधित, इसे ब्रैकेट में यहाँ पर लिख देना चाहिए। संविधान के भाग तीन के अनुच्छेद तेरह के अनुसार किसी भी विधि द्वारा यदि मूल अधिकारों की कटौती, मिसिंग ए वर्ड, मूल अधिकारों की कटौती अथवा शून्य करने का प्रयत्न किया गया तो ये विधि उच्चतम न्यायालय द्वारा अवैध घोषित कर दी जाएगी। ठीक है, एक बात सही मिल गई। केशवानंद भारती बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत विधायिका को संविधान के किसी भी भाग में संशोधन का अधिकार तो दे दिया, परंतु साथ ही संविधान की आधारभूत संरचना की अवधारणा, जिसका संविधान में उल्लेख नहीं है, का उल्लेख करते हुए संविधान का संरक्षण किया। ये बात भी सही है। केशवानंद भारती जो बात था उन्नीस सौ तिहत्तर का, उसमें संशोधन का तो अधिकार दे दिया था, साथ ही मूल संरचना में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं दिया था। ये बात सही है। आगे देखते हैं।
न्यायिक सक्रियतावाद की कुछ खामियां। इस बच्चे को पैराग्राफ चेंज करने की आदत नहीं है, बिंदी लगाने की आदत नहीं है, विराम चिन्ह कहाँ पर ठीक से लगाया जाए उसकी भी आदत नहीं है, और पैराग्राफ चेंज करने या हेडिंग डालने की आदत नहीं है। जैसे पिछले पेज पर ही मैं दिखाता हूँ, जब इसने न्यायिक सक्रियता को समझा दिया था। न्यायिक सक्रियता की अवधारणा जनहित याचिका से भी जुड़ी है। पीआईएल जनहित याचिका न्यायिक सक्रियता का उदाहरण है। इसके बाद ही यहाँ पर हेडिंग डाल के लिखना चाहिए था कि हाल ही के समय में न्यायिक सक्रियता द्वारा निभाई गई भूमिका का मूल्यांकन। तो पक्ष और विपक्ष में कुछ उदाहरण देके अपनी बात लिखनी चाहिए थी। यहाँ पर ये हेडिंग भी डाल सकता था ये बच्चा, पैराग्राफ भी चेंज कर सकता था। न्यायिक सक्रियतावाद की कुछ खामियां ये भी रही हैं जो अति सक्रियतावाद के रूप में सामने आती हैं, जैसे राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग एनजेएसी, जिसकी चर्चा अभी हम लोगों ने की थी। विश्व के अधिकांश लोकतांत्रिक देशों में न्यायाधीशों, और जब भी कभी ऐसी कंडीशन आ जाए कि लाइन के अंत में स्पेस कम बच रहा है, तब आप लोग हाइफन लगा के बचे हुए भाग को, शब्द के बचे हुए भाग को अगली लाइन से भी लिख सकते हैं। इस तरह से कंजेस्टेड तरीके से ना लिखें। लेकिन यहाँ पर बच्चे ने स्पेलिंग गलत लिखी, न्यायाधीशों लिख दिया जबकि न्यायाधीशों होना चाहिए। विश्व के अधिकांश लोकतांत्रिक देशों में न्यायाधीशों की नियुक्ति में और में दो बार लिखा है, कार्यपालिका की भूमिका रहती है, परंतु भारत में न्यायाधीश न्यायाधीश लिखा हुआ है ही न्यायाधीशों न्यायाधीशों होना चाहिए, परंतु भारत में न्यायाधीश ही न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। न्यायिक सक्रियता दिन प्रतिदिन बढ़ने के कारण शक्ति के पृथक्करण में बाधा, ठीक बात है, न्यायपालिका पर बढ़ता बोझ को जन्म दिया है। फिर से वाक्य संरचना में दिक्कत है। न्यायिक सक्रियता दिन प्रतिदिन बढ़ने के कारण शक्ति के पृथक्करण में बाधा आती है तथा न्यायपालिका पर अनावश्यक बोझ बढ़ता है, या न्यायपालिका पर बढ़ते बोझ को जन्म दिया है। बातें जो लिखी हैं ठीक लिखी हैं।
न्यायिक सक्रियतावाद कुछ विशेष मुद्दों पर तो सही है, लेकिन हर मुद्दों पर नहीं, हर मुद्दे पर नहीं। इसलिए न्यायपालिका को, ये न्यायालिका लिखा है, स्पेलिंग में एरर है, न्यायपालिका को बहुत आवश्यक मुद्दों पर ही कार्यपालिका एवं विधायिका के कार्यों में हस्तक्षेप करना चाहिए तथा कार्यपालिका एवं विधायिका को भी जनता के, जनता की आकांक्षाओं की पूर्ति करना चाहिए। ठीक है, निष्कर्ष सही है। इस बच्चे ने दो तीन बातें लिखी हैं। इस बच्चे ने लिखा है कि यदि कोई ऐसी विधि बनाई जाती है जो मूल अधिकारों से असंगत है तो उसे अवैध घोषित कर दिया जाएगा। केशवानंद भारती मामले का भी रेफरेंस दिया है। उसके बाद एनजेएसी का भी रेफरेंस दिया है कि वहाँ पर औचित्यपूर्ण नहीं कहा जा सकता, एनजेएसी को रद्द करना। इसके अलावा भी कुछ ऐसे उदाहरण दिए जा सकते थे जैसे पटाखों की बिक्री पर बैन लगाना, टू जी स्पेक्ट्रम जहाँ पर अनियमित तरीके से या अनियमित प्रक्रिया अपनाकर जहाँ लाइसेंस दिए गए थे उनको बैन करना, विशाखा गाइडलाइंस का उदाहरण देके ये समझाया जा सकता था कि ऐसे कुछ मामलों में तो औचित्यपूर्ण समझाया जा सकता है न्यायिक सक्रियतावाद को, लेकिन कुछ अन्य उदाहरण ऐसे भी हैं जहां पर न्यायिक सक्रियतावाद को औचित्यपूर्ण नहीं ठहराया जा सकता। तो इस बच्चे की कॉपी में मैंने देखा है, एक तो इस बच्चे को बिंदु लगाने की आदत नहीं है, दूसरा विराम चिन्ह लगाने की आदत नहीं है, तीसरा इस बच्चे ने कोई हेडिंग भी नहीं डाली है और पैराग्राफ भी चेंज नहीं किया है। कहाँ से ये बच्चा अपने उदाहरणों को बदल रहा है या कहाँ तक ये औचित्यपूर्ण ठहरा रहा था और कहाँ से इस बच्चे ने नेगेटिव कमेंट्स लिखे हैं, तो ऐसा इस बच्चे ने कहीं पर भी नहीं बताया, सीधा ये लिखता चला गया है। तो ऐसा जब कभी नंबर आए जहाँ से आप अपनी बात एक बात पूरी करके दूसरी बात शुरू कर रहे हैं, वहाँ से पैराग्राफ चेंज करना चाहिए या गुंजाइश हो तो हेडिंग जरूर डालनी चाहिए। अब देख लेते हैं मार्क्स की बात। भारतीय राजव्यवस्था में शक्ति पृथक्करण, भूमिका तो इस बच्चे ने ठीक ही लिखी थी, 1.5 मार्क्स यहाँ पर दिए जा सकते हैं। अनुच्छेद तेरह, तीन सौ अड़सठ के तहत केशवानंद भारती मामले का एक रेफरेंस दिया है और न्यायिक सक्रियतावाद की कुछ खामियों और खामियों में न्यायिक नियुक्ति आयोग की एक बात लिखी थी। लेकिन इस बच्चे ने जो न्यायिक नियुक्ति आयोग की जो बात लिखी थी वह बात पूरी नहीं लिखी थी।
कि 2014 में इसका गठन किया गया और सुप्रीम कोर्ट द्वारा अक्टूबर 2015 में इसे रद्द कर दिया गया था। तो इसे ये बात लिख देनी चाहिए थी कि इस जो आयोग का गठन किया गया था निन्यानवे में संविधान संशोधन द्वारा, उसे सुप्रीम कोर्ट द्वारा अवैध घोषित कर दिया गया था। तो इसे ये बात यहाँ पर बता देनी चाहिए थी। फिर इस बच्चे ने ये जो बातें लिखी हैं, न्यायिक सक्रियता दिन प्रतिदिन बढ़ने के कारण शक्ति के पृथक्करण में बाधा आती है, न्यायपालिका पर अनावश्यक बोझ बढ़ता है, ये नए पैराग्राफ से लिखना चाहिए था। एनजेएसी का एक उदाहरण दिया है, लेकिन उदाहरण कंप्लीट नहीं है। न्यायिक सक्रियता बाद कुछ विशेष मुद्दों पर तो निष्कर्ष तो ठीक लिखा था, एक नंबर निष्कर्ष के लिए भी, और मुख्य भाग के लिए मैं तीन नंबर दूंगा, क्योंकि यहाँ पर इस प्रश्न में जैसे लिखा गया था कि हाल ही के समय में न्यायिक सक्रियता जो निभाई गई है न्यायपालिका द्वारा, उसकी भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। तो न्यायिक सक्रियता के समर्थन में तीन चार उदाहरण लिखने चाहिए थे और विपक्ष में भी दो तीन एग्जाम्पल लिखने चाहिए थे, क्योंकि ये ढाई सौ शब्दों का प्रश्न था, जबकि यहाँ पर एक दो बातें लिखी गई हैं और जो विपक्ष में जहाँ पर कमेंट लिखने चाहिए थे वहाँ पर एनजेएसी की ही केवल बात लिखी गई थी। जो उदाहरण हाल ही के समय में जो लिखना चाहिए था और वह भी पूरी तरह से नहीं लिखा गया था। तो इस बच्चे को मैं मुख्य भाग में तीन नंबर दूंगा। तो इस बच्चे को मिलते हैं 5.5 मार्क्स पंद्रह में से। और इस बच्चे को मैं सलाह दूंगा, एक तो जब हिंदी ही आप लिख रहे हैं तो बिंदी की गलतियाँ, विराम चिन्ह की गलतियाँ या पैराग्राफ ब्रेक करने की गलतियाँ, आप लोग इनको सुधारें। जहाँ पर आवश्यकता है वहाँ पर पैराग्राफ को ब्रेक करें, जहाँ पर बिंदी लगानी है वहाँ बिंदी अवश्य लगाएं, जहाँ पर आपकी बात पूरी हो रही है वहाँ पर विराम चिन्ह लगाएं। और अपनी बात को पूरा करने के लिए, या जैसे आपने जब कुछ कमेंट्स ऐसे लिखे थे जहाँ पर आप न्यायिक सक्रियता का समर्थन कर रहे थे, तो वहाँ पर आप हेडिंग डाल के भी ये बात लिख सकते थे, क्योंकि ये ढाई सौ शब्दों का प्रश्न था तो आपके पास पर्याप्त गुंजाइश थी। और जहाँ पर आप विपक्ष में कमेंट लिख रहे थे वहाँ पर भी हेडिंग डाली जा सकती थी। और पूछा गया था कि हाल ही के समय में, हाल ही के समय का मतलब था कि अभी कुछ वर्षों से कुछ एग्जाम्पल देके आपको अपनी बात सब्सटैंशिएट करनी चाहिए थी। आपने संविधान के अनुच्छेद तेरह का उदाहरण दे दिया या उन्नीस सौ तिहत्तर के केशवानंद भारती का उदाहरण दिया, उसके साथ साथ कुछ अन्य एग्जाम्पल्स भी आपको लिखने चाहिए थे। और ये कॉपी व्हाट्सएप पे भेजी गई थी, मुझे नाम नहीं पता कि किस बच्चे की कॉपी है, लेकिन जिस बच्चे की भी कॉपी है, प्रयास आपने अच्छा किया था, लेकिन थोड़ा सा सुधार किया जा सकता है और इस बच्चे को पंद्रह में से 5.5 मार्क्स दिए जाते हैं। और अब इसके बाद हम लोग अगले एपिसोड में मिलेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।